हेलो दोस्तों, welcome to story and prediction में आप सभी का स्वागत है। मैं प्रेडिक्शन करने वाला हूं बांग्लादेश वर्सेस अफगानिस्तान का। जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अब अफगानिस्तान ने अपना ये T20 match series जीत चुका है 2-0 से। वहीं पर अफगानिस्तान ने काफ़ी बुरी तरह हराया है बांग्लादेश को। और बांग्लादेश अगर एज़ कंपेयर बात की जाए दोस्तों अफगानिस्तान टीम से, तो काफ़ी अच्छी टीम है और कई सालों से उनको खेलने का एक्सपीरियंस है, फिर भी आज तक टीम ने वैसे परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। एक आधा मैच कोई अच्छा अच्छा खेल दिया इन्होंने। और यहाँ पर अगर बात की जाए अफगानिस्तान की टीम की, तो दोस्तों उनके पास इक्विपमेंट नहीं है, ग्राउंड नहीं है, फैसिलिटीज़ नहीं है, फिर भी वो परफॉर्म कर रहे हैं। तो उनको बोर्ड ने चांस दिया है दोस्तों, BCCI board ने उनको चांस दिया है। जो बोर्ड है इंग्लैंड का दोस्तों, ICC ने उनको चांस दिया है कि वो अब एक अपना पहला टेस्ट मैच खेल सकेंगे जो इंटरनेशनल टेस्ट मैच होगा। और उनकी नसीब अच्छी है अफगानिस्तान की, वो खेलने का मौका मिल रहा है अगेंस्ट इंडिया। तो मैच बेंगलोर से लाइव होगा दोस्तों, मैं उसका भी प्रेडिक्शन करूंगा जल्दी दोस्तों, जब वो ड्रीम 11 के इस लाइनअप में आ जाएगा। तो उससे पहले आप थर्ड T20 match की बात करते हैं दोस्तों। थर्ड T20 match की अगर बात करूँ मैं दोस्तों, तो काफ़ी अब मुझे लगता है अफगानिस्तान की टीम भी अपने नए नए प्लेयर्स को मौका देगी, वहाँ पे काफ़ी सारा चेंजेस हो सकता है। अगर वहीं पर अगर वो चाहती है कि उनके अदर्स प्लेयर को भी परफॉर्म करने का मौका मिले टीम में, तो चेंजेस हो सकता है। वहीं पे बांग्लादेश ने पहला मैच हारने के बाद भी चेंजेस किया था, सोमैया सरकार को टीम में लाया था, अबुल हसन को बिठाया था, तो इस तरह से Sabbir Rahman को बिठाया था टीम में। तो अब दोस्तों मुझे लगता है काफ़ी सारे प्लेयर जो होंगे बांग्लादेश के, वो बैठने के जिनके चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। वहीं पर लगता है कि अफगानिस्तान की टीम भी काफ़ी सारा चेंजेस करके अपनी टीम को खिलाएगी। तो दोस्तों ये प्रेडिक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, तो ध्यान से सुनिएगा। अगर आप ध्यान से नहीं सुनते हो दोस्तों तो डेफिनेटली आपको काफ़ी सारा लॉस हो सकता है। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूले। तो अब मैं बात करता हूँ दोस्तों अफगानिस्तान और बांग्लादेश की। वहीं पर अफगानिस्तान फेवरेट है, तो आप इनके 7 प्लेयर रख सकते हो दोस्तों टीम में, और 4 प्लेयर बांग्लादेश के रेशो की बात करें। लेकिन बांग्लादेश को आप इतना भी कमज़ोर मत समझिए दोस्तों, तो आप उस बेस पे आप 6 और 5 का रेशो रख सकते हो दोस्तों टीम में, जिससे आपको स्मॉल लीग जीतने में आसानी होगी। अब 6-5 क्या है दोस्तों, मैं वो बता देता हूँ। 6 प्लेयर होंगे अफगानिस्तान के, 5 प्लेयर आप बांग्लादेश के रख सकते हो दोस्तों। और ये रेशो आप कट कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बांग्लादेश इतनी भी अब नीचे वाली टीम नहीं है, परफॉर्म करेगी। वो 6 प्लेयर कौन से हो सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कीपर में। तो कीपर में डेफिनेटली 2 ऑप्शन मिल जाते हैं आपको।
एक है मुशफिकुर रहमान और अहमद सजाद। अहमद सजाद एज़ कंपेयर मुशफिकुर रहमान इस सीरीज़ में काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, तो आप अहमद सजाद को डेफिनेटली अपने टीम में रखना चाहोगे। लेकिन मैं मुशफिकुर रहमान को बैकअप दूंगा, बैक करूंगा, क्योंकि काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं दोस्तों। गलत शॉट्स खेल के आउट हो रहे हैं, लेकिन अब वो उन पर प्रेशर आ चुका होगा। अब वो डेफिनेटली लास्ट T20 match में परफॉर्म करके अपनी देश की इज्जत बचाना चाहेंगे। अगर ये मैच भी हार गए तो काफ़ी उनके लिए शर्मजनक हार होगी ये, जिसके कारण उनका जो देश है काफ़ी वो उनको क्रिटिसाइज़ करेगा कि ऐसे ऐसे प्लेयर को लेके भी वो हार जा रहे हैं। वहीं पे बैटिंग लाइनअप की बात की जाए तो Mahmudullah, उस्मान गनी, समीउल्लाह सनवारी और असगर स्टैनजाई। अब मुझे लगता है दोस्तों नजीब तरकारी या हजरतुल्लाह या डौरे रसूल में से किसी एक को चांस मिल सकता है टीम में। Tamim Iqbal दोस्तों ये 5 प्लेयर डेफिनेटली खेलेंगे। उस्मान गनी ओपन करेंगे मोहम्मद शहजाद के साथ, वहीं पे समीउल्लाह सनवारी डेफिनेटली खेलेंगे, स्टैनजाई टीम के कैप्टन है तो डेफिनेटली खेलेंगे। Tamim Iqbal एकमात्र ऐसे बैट्समैन है जिन पर आप भरोसा कर सकते हो, अफगानिस्तान के स्पिन के खिलाफ काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, तो उस बेस पर आप इनको टीम में रख सकते हो। वहीं पे मोहम्मदुल्लाह डेफिनेटली खेलेंगे। तो ये 5 बैट्समैन हो गए दोस्तों। इन 5 में से किन्हीं 3-4 को आप टीम में रख सकते हो। अब बात की जाए दोस्तों चेंजेस की, तो लिटन दास, शफीकुल, पहले बात करता हूँ मैं बांग्लादेश की, लिटन दास, Sabbir Rahman, Soumya Sarkar, इन तीनों में से कोई एक खेलेगा दोस्तों कल के मैच में, जो आने वाला मैच है। तो वहाँ पर ये तीनों भी रिस्की हो सकते हैं। आप स्मॉल लीग में प्लीज़ इन तीनों को अपनी टीम में मत रखिएगा, तीनों भी रिस्की हो सकते हैं, तो आप तीनों को टीम से बाहर रखिएगा। आप बात करते हैं दोस्तों अफगानिस्तान की टीम में कौन कौन से प्लेयर को चांस मिल सकता है, तो आप देख सकते हो दोस्तों काफ़ी सारे प्लेयर्स हैं यहाँ पर जिनको चांस मिल सकता है डेब्यू करने का अपना। तो शफीकुल शफीक और नजीबुल्लाह जाडरान, इन दोनों में से कोई एक बैठ सकता है और इन तीनों में से कोई एक खेल सकता है। हाजी रसूल और तराकी में से कोई एक खेल सकता है दोस्तों, या तो इन दोनों को भी बिठाया जा सकता है कल के मैच में और इनमें से दो को खिलाया जा सकता है। तो ये पांचों भी दोस्तों आपके लिए स्मॉल लीग में रिस्की है। अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो डेफिनेटली इनमें से कोई एक प्लेयर को पिक करके अपनी टीम बना के खेल सकते हो दोस्तों। और स्मॉल लीग में प्लीज़ इन पांचों को ही मत लेना अपनी टीम में, क्योंकि पांचों भी थोड़ा रिस्की हो सकते हैं, क्योंकि अब टीम थोड़ा चेंजेस करके नए बैट्समैन और प्लेयर को ऑप्शन देगी। वहीं ऑलराउंडर की बात की जाए दोस्तों तो शकीबुल हसन और मुसद्दक हुसैन, तो मुसद्दक हुसैन को मुझे लगता है थोड़ा रेस्ट दिया जा सकता है। उनकी बॉलिंग परफॉर्मेंस अच्छी रही है सेकेंड T20 match में, फिर भी उनको थोड़ा रेस्ट दिया जा सकता है। शकीबुल हसन टीम के कैप्टन है तो चाहेंगे कि अपनी कप्तानी में एटलीस्ट अफगानिस्तान से सीरीज़ में एक मैच तो जीत पाए, वाइट वॉश होने से बचा ले। तो अगर मैं बात करूँ दोस्तों पिच के हिसाब से तो ये दोनों को डेफिनेटली खेलना चाहिए, क्योंकि स्पिन पिच है, आप देख सकते हो स्पिनर ने काफ़ी सारे विकेट निकाले हैं और स्पिन को खेलना काफ़ी टफ पड़ रहा है इस पिच पे। तो on the basis of that कि वहाँ पर आप मुसद्दक हुसैन को भी टीम में रख सकते हो। वहीं पे मोहम्मद नबी स्टार परफॉर्मर हैं अफगानिस्तान के, गुलाबुद्दीन नैब, Ariful Haque को भी अब मिल सकता है चांस बांग्लादेश की टीम में दोस्तों। पहले बात करते हैं दोस्तों, गुलाबुद्दीन नैब भी आ सकते हैं टीम में वापस। जमानत को बाहर किया जा सकता है करीम जन्नत को टीम से। मोहम्मद नबी डेफिनेटली खेलेंगे दोस्तों। Ariful Haque को भी आप चांस दे सकता है बांग्लादेश, क्योंकि बेंच स्ट्रेंथ अब चेक करना चाहेगा सीरीज़ हारने के बाद। वहीं पर अगर वाइट हाउस से बचाने की बात होगी तो Ariful Haque को चांस नहीं मिल सकता है। अब बॉलिंग लाइनअप में राशिद खान, सफूर जाटरान, अबुल हसन, मुजीबुर रहमान, रूबेल हसन। तो पहले इन लोग की बात कर लेते हैं दोस्तों, इनमें से कौन कौन खेलेगा। राशिद खान डेफिनेटली खेलेंगे, रुबेल हसन डेफिनेटली खेलेंगे, अबुल हसन डेफिनेटली खेलेंगे क्योंकि बैटिंग काफ़ी अच्छी की इन्होंने और एक विकेट भी लिया आज के मैच में, तो उस बेस पे आप इनको टीम में रख सकते हो। वहीं पर अभी तक मुजीबुर रहमान कुछ खास बॉलिंग से नहीं कर पाए, तो दोस्तों आप इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रख के खेल सकते हो, क्योंकि अगर ये परफॉर्म करेंगे तो 3 से 4 विकेट डेफिनेटली निकाल सकते हैं। वहीं पर सफूर जाटरन को आप टीम में रख सकते हो, डेफिनेटली खेलेंगे दोस्तों। तो इन पाँचों के पाँचों का चांस मुझे लग रहा है खेलने का, तो इन पाँचों को आप टीम में रख सकते हो। वहीं पर बांग्ला आप करीम जन्नत, मोहम्मद Nazmul Islam डेफिनेटली खेलेंगे। करीम जन्नत, सरफुद्दीन अशरफ, आफ्ताब आलम और मेहंदी हसन मिर्ज़ा। अब इनकी बात की जाए दोस्तों तो मेहंदी हसन मिर्ज़ा आ सकते हैं अब किसी की भी जगह पे चेंजेस के तौर पर, लेकिन थोड़ा रिस्की हो सकते हैं। तो आप नज़ीमुल इस्लाम को काफ़ी बैक करता है टीम दोस्तों, पता नहीं क्यों आज तक मैंने इनको 6 T20 match खेलते हुए देखा, एक विकेट भी नहीं निकाला है, फिर भी बांग्लादेश की टीम इनको कंटिन्यू टीम में खिलाती है। आज के मैच में थोड़ा ये इकोनॉमिकल नहीं रहे थे, काफ़ी अच्छी बॉलिंग की इन्होंने, ज़्यादा इकोनॉमिक्स रन नहीं बहाए हैं, काफ़ी सारे रन्स नहीं दिए हैं, तो इस बेस पे इनको टीम में रखा जा सकता है। तो ये नज़ीमुल इस्लाम एक सेफ ऑप्शन भी हो सकते हैं मैच में। वहीं पर मेहंदी हसन थोड़ा रिस्की हो सकते हैं दोस्तों, आप बाहर रह सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में आप किसी एक टीम में इनको खिला सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों अशरफ, आफ्ताब आलम और जन्नत। तो जन्नत इन तीनों में से कोई एक खेल सकता है दोस्तों, या तीनों भी नहीं खेलेंगे। गुलाबुद्दीन नैब को मौका मिल सकता है। तो यहाँ पर अब स्क्वाड की अगर बात की जाए दोस्तों अफगानिस्तान की, तो थोड़ा रिस्की हो जाता है एज़ कम्पेयर टू बांग्लादेश, क्योंकि बांग्लादेश जीतने के लिए खेल सकता है दोस्तों। अब बात करते हैं सारे नए प्लेयर्स की जो उनके बेंचेस पे बैठे हैं, तो मैं बता देता हूँ उनमें से कौन कौन आ सकता है टीम में और किसके चांस बन सकते हैं। नजीब तरकाई, हजरतुल अजीज़ जजई, द्रविस रसूली। तो इन सातों प्लेयर में से आप दोस्तों बात करनी होगी। अगर ये बैठते हैं जन्नत तो इन 6 में से कोई एक उनकी जगह आ सकता है। तो मुझे लगता है गुलाबुद्दीन नैब को लाना चाहेंगे या अशरफ को मौका दे सकते हैं या आफ्ताब आलम को, क्योंकि ये दोनों जो हैं टेस्ट मैच में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते, तो उस बेस पे इंडिया के ख़िलाफ़ इनको टेस्ट कर चांस मिल जाएगा थोड़ा लर्न करने का, तो उस बेस पे ये दोनों भी आ सकते हैं। लेकिन ये सातों के सातों प्लेयर की बात की जाए दोस्तों तो टीम में डेफिनेटली चेंजेस हो सकता है। नजीबुल जाडरान को टीम से बाहर रखा जा सकता है। तो यहाँ पर थोड़ा ये 7 प्लेयर को आप टीम में प्लीज़ मत रखिएगा अगर आप टीम बनाते हो कल के मैच में। मैं जन्नत की जगह पे प्रेफर करूँगा गुलाबुद्दीन नैब आ सकते हैं। बैटिंग लाइनअप में अगर एक चांस देना चाहेंगे तो आप दे सकते हो नजीब तराइकई को, क्योंकि काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं, उसकी जगह पे आप बैठ सकते हैं शफीकुल्ला शफीक। या बात की जाए दोस्तों तो उस्मान गनी को भी रेस्ट दिया जा सकता है, नजीबुल जाडरान को भी रेस्ट दिया जा सकता है, जिसमें से हज़रतुल्लाह जजई और डावरिस रसूल खेल सकते हैं। तो ये सारे प्लेयर हो सकते हैं कल के मैच में दोस्तों। अब बात करते हैं टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन के कौन से कौन से प्लेयर हो सकते हैं टीम के और कैप्टन वाइस कैप्टन। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो यहाँ पर आपकी कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए दोस्तों तो ये सारे प्लेयर आपके चॉइस में आ सकते हैं जो आपके लिए परफॉर्म कर सकते हैं। तो आप इतने लोगों कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हो टीम में दोस्तों, जो डेफिनेटली आपके लिए कुछ ना कुछ पॉइंट्स बना के देंगे। ग्रैंड लीग में मैं दोस्तों गुलाबुद्दीन को थोड़ा रिस्क लेके बनाना चाहूँगा, वहीं पर आप रख सकते हो दोस्तों कैप्टन। यहाँ पर मुजीब जाटरान अभी तक फॉर्म में नहीं आए, तो उस बेस पे मैं चाहता हूँ कि वो फॉर्म में आएंगे तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल सकता है टीम को। अब वो इधर स्पिनर अगर होते तो डेफिनेटली ये टीम में कैप्टन बनने लायक थे, क्योंकि थोड़ी बहुत बैटिंग तो कर लेते हैं ये। अब बात करते हैं फर्स्ट चॉइस लोगों की जो होंगे, राशिद खान डेफिनेटली काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। सेकंड चॉइस मोहम्मदुल्लाह को आप रख सकते हो, मोहम्मद नबी को रख सकते हो टीम में। तमीम इकबाल, मुशफिकुर रहीम काफ़ी बड़े नाम है दोस्तों, तो कोई भी टाइम पे परफॉर्म कर सकते हैं। आज के मैच में देखा होगा आपने तमीम इकबाल ने काफ़ी अच्छी रनों की पारी खेली, लेकिन उसे बैलेंस नहीं कर पाए। वहीं पे गुलाबुद्दीन को आप अगर 6 टीम क्रिएट करते हो किसी ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन रख सकते हो दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन। वहीं पर सफूर जडरान को मैं इसलिए नॉमिनेट कर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये डेथ ओवर में बॉलिंग करता है, अगर ये 2 विकेट भी ले लेते हैं तो हेड टू हेड और स्मॉल लीग में आपके लिए जीतना आसान हो जाएगा। Shakib Al Hasan out of form चल रहे हैं, रिस्की हैं थोड़ा, लेकिन डेफिनेटली आप इन पर बिलीव कर सकते हो, एटलीस्ट ये आपको माइनस पॉइंट नहीं देंगे। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें।
अगर आप नोटिफिकेशन बेल ऑन नहीं करते हो दोस्तों, किसी भी तरह का हमारी तरफ से इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिल पाएगा। अगर हम आप तक कोई भी न्यूज़ पहुंचाना चाहेंगे तो भी नहीं पहुंचा पाएंगे चाह के भी। और जिन लोगों ने मेरा इंग्लिश ODI prediction देख लिया दोस्तों, अगर उस प्रेडिक्शन में ये सारे प्लेयर हैं इंग्लैंड के तो उनको प्लीज़ मत लीजिएगा अपनी टीम बनाते टाइम पे। Jason Roy, Liam Plunkett, Adil Rashid, Tom Curran, Eoin Morgan, Joe Root, Sam Billings. और प्लेयर की बात की जाए दोस्तों तो इन सारे प्लेयर को मत लीजिएगा अपनी टीम में, क्योंकि ये सारे के सारे प्लेयर स्कॉटलैंड के ODI पे कंसंट्रेट करना चाहेंगे, थोड़ा प्रैक्टिस करना चाहेंगे, अलग से मैच में नहीं खेल के प्रैक्टिस करना चाहेंगे। तो दोस्तों ये सारे प्लेयर को मत लीजिएगा। अब मैंने यहाँ पे प्रीव्यू बनाया है मेरा दो दोस्तों, आपको सेम टीम नहीं क्रिएट करनी है। ये प्रीव्यू मैंने बनाया इसलिए कि आपको आइडिया मिल जाए, क्योंकि मैं वन टाइम में आपको यहाँ पर 18-19 प्लेयर नहीं दिखा सकता हूँ, 11 प्लेयर ही बता सकता हूँ प्रीव्यू में। इसके कारण से मैंने प्रीव्यू बनाया है कि आपको मैं बता दूँ कौन कौन से प्लेयर के खेलने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों, रहीम डेफिनेटली खेलेंगे, Mahmudullah खेलेंगे, उस्मान गनी खेलेंगे, Tamim Iqbal खेलेंगे, शकीबुल हसन, मोहम्मद नबी, मुसद्दक हुसैन खेल सकते हैं, क्योंकि लास्ट मैच में जो सेकंड T20 था उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, 2 विकेट निकाला इन्होंने। राशिद खान डेफिनेटली खेलेंगे, जन्नत को आप बाहर रख सकते हो दोस्तों। अबुल हैदर बैटिंग की वजह से खेल सकते हो दोस्तों, क्योंकि आज के मैच में काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी इन्होंने, तो उस बेस पे इनको रख सकते हो। वहीं पे सफ़ूर जाडरान डेफिनेटली खेलेंगे टीम में, टीम सीरीज जीत चुकी है तो मे बी सफ़ूर जाडरान को भी बिठा दिया जाए, तो उस बेस पे थोड़ा रिस्की हो सकते हैं। यहाँ पर अगर बात की जाए 1 2 3 4 5 प्लेयर ये सेफ हैं, ऊपर 6 7 8 प्लेयर उस्मान गनी को भी बिठाया जा सकता है दोस्तों टीम से। तो ये 8 प्लेयर जो डेफिनेटली सेफ है उनकी बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों, जिससे आपको अपनी टीम बनाने में इजी हो। एक बार वापस मैं बता देता हूँ 8 प्लेयर कौन से होंगे। 1 2 3 4 5, यहाँ पर 6 और ये 7। गनी भी मुझे थोड़ा रिस्की लग रहा है, मुसद्दक हुसैन 8। ये 8 प्लेयर सबसे सेफ होंगे दोस्तों। जन्नत डेफिनेटली बैठेंगे, उनकी जगह कोई और प्लेयर आ सकता है। वहीं पर गनी को भी आराम देके अब ताराकाई और जजई को मौका दिया जा सकता है बैटिंग में। सफ़ूर की जगह पे आफ्ताब आलम आ सकते हैं टीम में, लेकिन सफ़ूर काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, तो वहाँ पर थोड़ा रिस्की हो जाता है बांग्ला अफ़गानिस्तान की टीम के बारे में सोचना। वहीं पर आप बैटिंग लाइनअप में आप ला सकते हो दोस्तों स्टन जाई को, शहजाद को टीम में, रुबेल हसन डेफिनेटली खेलेंगे, Nazmul Islam डेफिनेटली खेलेंगे दोस्तों, उनको भी आप रख सकते हो।
तो ये 4 प्लेयर और मिल जाते हैं, वो 8 4 12 होंगे जो सबसे सेफ होंगे। सफूर खेलेंगे, 13 प्लेयर हो जाएंगे दोस्तों आपके पास। बाकी के प्लेयर का प्रेडिक्शन करना थोड़ा मुश्किल होगा दोस्तों, दोनों टीम काफ़ी सारे चेंजेस करके उतर सकती है कल के मैच में। तो इस बेस पे मैं बोल रहा हूँ दोस्तों, आप प्लीज़ मेरे वीडियो ध्यान से सुनिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आपके पास इस मैच में यही 13 प्लेयर हैं हेड टू हेड लीग खेलने के लिए। अगर क्रेडिट मैनेज नहीं होता है आपसे दोस्तों, तो मुसद्दक हुसैन और Nazmul Islam को आप टीम में रख के क्रेडिट मैनेज कर सकते हो उस बेस पे। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूले। Thank you for watching my video.